हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं सूजी और मूंग की दाल से नाश्ता बनाने, जिसमें कि हम लहसुन ले लिए हैं। करीब आठ दस कली लहसुन है और इसमें अदरक डेढ़ इंच करीब हम डाल रहे हैं और इसमें चार ये मिर्च डाल रहे हैं और इसको हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी धनिया, हरी धनिया डालेंगे। इसको हम अच्छे से इसमें पीस लेंगे। मिक्सर जार में इसको डाल दिए हैं। लहसुन, अदरक, हरा मिर्च, धनिया की पत्ती हम इस तरह से दरदरा सा पीस लिए हैं। अब इसी में हम डालेंगे मूंग की दाल। इसको हम करीब तीन घंटा पहले भिगो दिए थे। अब इसको भी हम इसी में बढ़िया से पेस्ट बना लेंगे। इसको भी ऐसे डाल करके पीस लेते हैं। तो ऐसे हम पेस्ट बना लिए हैं। अब हम इसको बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिए मूंग का दाल है और हरा धनिया, लहसुन जो भी इसमें डाले थे सारा एक साथ में पेस्ट बना लिए हैं। अब हम आगे बना रहे हैं। अब इसमें हम एक कटोरी सूजी ले लिए हैं। तो इसको भी हम इसमें डाल देंगे, पूरा इसको भर लिए हैं। तो ऐसे सूजी भी हम डाल दिए दाल में। और हम एक पैकेट इनो लिए हैं, इनो भी डाल दे रहे हैं इस तरीके से। और इसमें चाट मसाला डालेंगे एक चम्मच करीब। इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच करीब। और इसमें कुटी हुई लाल मिर्च है, इसको भी डालेंगे हम। और हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दे रहे हैं। और इसको हम अच्छे से एक साथ मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम दही की पतला दही, पानी वाला दही रखे हैं, थोड़ी सी हल्का सा खट्टा भी हो जाएगा और इसमें गीलापन भी हो जाएगा, तो इसलिए हम पतली दही डाल रहे हैं इसमें। और बढ़िया से इसको हम अब मिक्स कर लेते हैं। इसी में इसको मिक्स कर लेना है, पानी नहीं डालना इसमें। तो ऐसे हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। हम ले लिए थाली और थाली में इस तरीके से हम तेल लगा लेंगे ऐसे। इस तरीके से थाली में हम पूरा तेल लगा लेते हैं। अब हम इसको इसी थाली में पलट लेंगे।
हाथ से अच्छे से इसको हम इस तरीके से ले लेंगे और इसको बढ़िया से हम इस तरीके से फैला देंगे इसी में। कितना अच्छे से नाश्ता बनता है ये। बच्चों को टिफ़िन में दे दीजिए, नाश्ते में अपने ले लीजिए। तो ऐसे हम इसको बराबर कर लेते हैं हाथ से। इस तरीके से चम्मच से नहीं अच्छे से होगा, हाथ से अच्छे से हो जाता है। तो ऐसे हम बराबर कर लिए हैं और हम कढ़ाई गैस पे चढ़ाए हुए हैं। इसमें हम पहले से पानी डाल दिए हैं, पानी हल्का सा गर्म हो चुका है और इसी में एक कटोरा रखे हुए बड़ी साइज़, उस कटोरे के ऊपर हम इस थाली को रख देंगे। तो इस तरीके से हम इसको ढक्कन से ढक देते हैं। एक बड़ी साइज़ थाली है, उसी से हमने ढक दिया है। कढ़ाई बड़ी है तो इसके साइज़ का ढक्कन नहीं था तो बड़े थाली से हम ढक दिए हैं। अब इसको मीडियम आँच पे करीब करीब 10 से 15 मिनट ऐसे ही हम पकने देंगे। तो दोस्तों हम देखते हैं कि किस तरीके का ये पका है। 15 मिनट करीब हो गया मीडियम आँच पे। इसको खोलते हैं, ढक्कन हटाते हैं हम। गरम है। अरे वाह, कितना बढ़िया सा ये फूल गया है और बहुत अच्छा ये बना है, जैसा चाहिए वैसा। अब इसमें हम चाकू डाल के देखते हैं, अगर जो पका होगा तो चाकू में लगेगा नहीं, पक गया है ये। नहीं पका रहता तो चाकू में चिपक जाता। बहुत अच्छा ही पक गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो ऐसे हम कढ़ाई से निकाल लिए हैं। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें काट करके अलग अलग करेंगे। अभी गर्म है बहुत ज़्यादा तो ठंडा होने का इंतज़ार कर रहे हैं हम। अब हम जा रहे हैं उसके साथ खाने के लिए चटनी बनाने। चटनी के लिए हम अदरक ले लिए हैं एक इंच करीब और छः सात कली हम लहसुन ले लिए हैं और हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। इसमें हम नमक डाल रहे हैं थोड़ी सी और इसमें हम डालेंगे जीरा का पाउडर एक चम्मच और इसमें हम डालेंगे तीन मिर्च। इसको दरदरा सा हम पीस लेते हैं। दरदरा सा पिसा गया है। इसमें हम डालेंगे धनिया की पत्ती और इसको भी हम अच्छे से पीस लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीन चार चम्मच करीब दही। दही डाल करके हम इसको अच्छे से पीस लेते हैं। चम्मच छोटा है इसलिए थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ रहा है। अब हम इसको अच्छे से पीस लेते हैं। तो दही डाल करके हम इस तरीके से अच्छे से पीस लिए हैं। चटनी पतला हो गया है और उसके साथ खाने से बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से चटनी भी तैयार हो गया और वो भी तैयार हो गया। अब इसको हम ऐसे चाकू के सहारे से इस तरीके से काट लेंगे ऐसे।
ये बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है। खाइएगा आप लोग, बनाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है। बहुत आसान है और हेल्दी भी है, सेहत के लिए बहुत सही है और झटपट बन जाता है ये। तो ऐसे हम काट लिए हैं, इसको हम पलटा से <clears throat> ऐसे हम निकाल लेंगे, ऐसे हम निकाल लेंगे। तो प्लेट में हम निकाल ले रहे हैं इस तरीके से, पलटे के सहारे से हम इस तरीके से निकाल के रख देते हैं। दोस्तों देखिए, सूजी और मूंग की दाल की कितना हेल्दी, कितना टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है, झटपट बन जाता है। और शाम का नाश्ता, सुबह का नाश्ता, नाश्ता, बच्चों का टिफिन, इस बहुत आसान है बनाने में। बनाइएगा और खाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा ये नाश्ता बना है।